नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Examophobia में। जैसा कि हम लोग Drishti IAS संस्थान के मॉडल टेस्ट पेपर सॉल्व कर रहे हैं, तो इसी सीरीज़ में अब हम लोग देखते हैं Drishti IAS संस्थान का मॉडल टेस्ट संख्या 9। ठीक है मित्रों, तो पहला क्या क्वेश्चन है मॉडल टेस्ट पेपर में उसे समझते हैं। निम्नलिखित युग्मों को देखिए, आर्द्रभूमि क्षेत्र हैं और हमारे राज्य हैं, तो बताना है निम्नलिखित में से कौन सा आर्द्रभूमि राज्य सही सुमेलित है या इनमें से कौन से सही सुमेलित हैं, इसके बारे में बताना है। तो ज़रा देखते हैं। तो वुडुवूर पक्षी अभ्यारण्य के बारे में बात करें तो वुडुवूर पक्षी अभ्यारण्य हमारा कहाँ पे है? तमिलनाडु में है। और ये कहाँ पर कह रहे हैं? कर्नाटक में। तो यानी ये हमारा सही सुमेलित नहीं है। अंशुपा झील उड़ीसा में है, ठाणे क्रीक महाराष्ट्र में है, चित्रागुंडी पक्षी अभ्यारण्य हमारा कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। तो केवल बुडू पक्षी अभ्यारण्य नहीं है, बाकी तीनों सही सुमेलित हैं। और कौन सा है, कितने सही सुमेलित हैं? तीन सही सुमेलित हैं। नेक्स्ट चलते हैं, वित्त मंत्रालय का निम्नलिखित विभागों में से कौन सा विभाग आर्थिक सर्वेक्षण का कार्य करता है? तो वित्त मंत्रालय का निम्न विभागों में आर्थिक मामलों का विभाग आर्थिक सर्वेक्षण का काम करता है। नेक्स्ट चलते हैं, कौन सा क्वेश्चन, अर्थव्यवस्था वस्तुओं में का भौगोलिक संकेतक पंजीकरण तथा संरक्षण अधिनियम 1999 निम्नलिखित में से किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन के दायित्वों का पालन करने के लिए भारत में अधिनियमित किया गया था? वैश्विक बौद्धिक संपदा संगठन, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, विश्व व्यापार संगठन। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये हमारा विश्व व्यापार संगठन। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4, ब्रह्मोस मिसाइल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। देखना, इसका उपयोग दोहरी भूमिका सक्षमता के लिए किया जा सकता है, जहां यह स्थल और समुद्र लक्षित स्थित लक्ष्यों दोनों पर हमला कर सकती है। वर्तमान में केवल दो संस्करण सेवा में है, अर्थात स्थल और समुद्र संस्करण, जबकि वायु संस्करण अभी भी परीक्षण चरण में है। इसकी रेंज 900 किलोमीटर है और यह दुनिया के सबसे तेज क्रूज मिसाइल है। तो मित्रों यहाँ पे बताना है कौन सा सही सुमेलित नहीं है, यानी कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। तो दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट सही नहीं है, पहला स्टेटमेंट सही है, यानी ऑप्शन सी हमारा होगा। अगर हम इसकी रेंज के बारे में बात करें तो इसकी मारक क्षमता 290 किलोमीटर है, 900 किलोमीटर नहीं है। कितनी है? 290 किलोमीटर। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 5 पर। क्या कह रहा है? पीएम श्री योजना किससे संबंधित है? पीएम श्री योजना के बारे में बात की गई है। ऑप्शन यह देश भर के स्कूलों के उन्नयन और विकास के लिए एक योजना है, सही बात है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, एक निवास स्थान में एक वनस्पति समुदाय में क्रमिक विकास में सही अनुक्रमिक चरण की पहचान कीजिए। प्रतिक्रिया, प्रवासन, स्थिरीकरण और वनस्पति रहित स्थिरीकरण, वनस्पति रहित प्रतिक्रिया और प्रवासन। तो यहाँ पे वनस्पति रहित प्रवासन, प्रतिक्रिया और स्थिरीकरण सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, शब्द तिरछी मुद्रास्फीति अर्थव्यवस्था में निम्नलिखित स्थितियों में से किस एक को दर्शाता है? तो तिरछी मुद्रास्फीति के बारे में बात करें तो ये ऐसी स्थिति जब मुद्रास्फीति और बेरोजगारी दर दोनों उच्च स्तर पर हों, नहीं। ये ऐसी स्थिति जब वस्तु और वस्तुओं का या एक या छोटे समूहों में संबंधित आवधिक मूल्य वृद्धि होती है, सही बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, बाघों की निम्नलिखित उप प्रजातियों पर विचार कीजिए। कैस्पियन सागर, सुमात्राई, जावा, दक्षिणी चीन सागर, बाली और साइबेरियाई। तो यहाँ पर बात करनी है हमें कौन से सही हैं। तो यहाँ पर कौन सी उप प्रजाति पृथ्वी पर विलुप्त हो गई है? तो यहाँ पर बात करें तो पृथ्वी पर विलुप्त हो गई है कैस्पियन प्रजाति विलुप्त हो गई है, जावा प्रजाति विलुप्त हो गई है और हमारी बाली प्रजाति विलुप्त हो गई है, यानी ऑप्शन सी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर और देखते हैं नाइन क्या कह रहा है हमसे। मोहिनी अट्टम नृत्य के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सही हैं? मोहिनी अट्टम के बारे में है। मोहिनी अट्टम आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय एकल नृत्य है? नहीं, मोहिनी अट्टम आंध्र प्रदेश का नहीं है। यह मुख्यतः बालिकाओं के गोल घूर्णन और नाजुक कदमताल के लिए जाने जाने वाला एकल प्रदर्शन है, ये बात बिल्कुल सही है। इसमें भारतनाट्यम और कथकली दोनों के तत्व हैं, ये भी सही है। नारायण नंबूदरी कुंजन नाम्बियार मोहिनी अट्टम ग्रंथ लिखने के श्रेय जाता है। तो अगर हम मोहिनी अट्टम के बारे में बात करें तो मोहिनी अट्टम जो है वो भगवान विष्णु का एक रूप के रूप में केरल का शास्त्रीय नृत्य है। किसका है मित्रों? केरल का है ये शास्त्रीय नृत्य। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? डी ऑप्शन हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, पोषण स्तर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रत्येक पोषण स्तर एक के साथ ऊर्जा स्तर बढ़ता है। पोषण स्तर के माध्यम से ऊर्जा का प्रवाह हमेशा एक दिशीय होता है। उपरोक्त कथनों में से कौन से सही हैं? तो इनके बारे में बताना है कौन से सही हैं। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो उपरोक्त में से हमारा पहला ऑप्शन गलत होगा, दूसरा हमारा सही होगा, यानी ऑप्शन बी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन, भारतीय स्थिरता के विकास परिषद एफएसडीसी के संबंध में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। यह वित्त मंत्रालय के तहत एक संविधिक परिषद है। एन के सिंह इस समिति के पहले एफ की स्थापना की गई थी। इसका अध्यक्ष वित्त मंत्री करते हैं और इनके सदस्यों को वित्तीय क्षेत्र में सभी नियमों को शामिल, प्रमुख रूप से शामिल किया जाता है। तो इसमें कौन से सही सुमेलित नहीं है? पहल तीसरा स्टेटमेंट तो सही है, लेकिन पहला दूसरा सही नहीं है, यानी ऑप्शन बी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, संरक्षण रिजर्व के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह राज्य सरकार के स्वामित्व वाला क्षेत्र है। उत्तराखंड में आसन आर्द्रभूमि देश में स्थापित पहला संरक्षण रिजर्व है। तो यहाँ पे बात करें कौन सा सही होगा। क्वेश्चन नंबर अगर हम बात करें, यह राज्य सरकार के स्वामित्व वाला क्षेत्र है, कौन सा इसमें सही सुमेलित नहीं होगा, इसके बारे में बात करते हैं। तो कौन सा ऑप्शन सही है? तो केवल एक ऑप्शन इसमें सही होगा। देखते हैं ज़रा फिर से एक बार कौन कौन से ऑप्शन हैं यहाँ पर। रिजर्व, संरक्षण रिजर्व कथनों पर विचारिए। राज्य सरकार के स्वामित्व वाला क्षेत्र है, बिल्कुल सही है। उत्तराखंड आसान आर्द्रभूमि देश में स्थापित पहला संरक्षण क्षेत्र था, ये बात बिल्कुल सही नहीं है। तो कौन सा स्टेटमेंट सही है? पहला स्टेटमेंट सही है, यानी ऑप्शन ए हमारा सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन और उसको समझते हैं क्या कह रहा है। थर्टीन, निम्नलिखित परिच्छेद को विचार कीजिए। यह नदी तमिलनाडु के एकमात्र बारहमासी नदी है। यह राज्य की सबसे छोटी नदी है जो अम्बा समुद्रम तालुका के पश्चिम में घाट में पोथगई पहाड़ियों से निकलती है और तिरुनेलवेली और थुथुकुडी जिलों से होकर बहती हुई कोरकई एवं मन्नार की खाड़ी में गिर जाती है। इस प्रकार यह एक ही राज्य में उत्पन्न और समाप्त होती है। इस नदी का ऐतिहासिक महत्व है कि संगम युग के साहित्य का विस्तार का वर्णन इसमें किया गया है। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन या किस नदी के बारे में बात की गई है? तो ये है थमी रम रबरानी नदी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, न्यायालय कार्रवाई में लाइव स्ट्रीम के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। करिए विचार, क्या है? यह भारत के सर्वोच्च न्यायालय के के एस पुट्टुस्वामी बनाम भारत संघ के लाइव स्ट्रीमिंग करने में निर्णय दिया गया था, ये बात बिल्कुल सही है। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय ने घोषित किया कि लाइव स्ट्रीमिंग कार्रवाई अनुच्छेद 19 के तहत स्वतंत्रता का अधिकार है, ये भी बात सही। गुजरात उच्च न्यायालय में राष्ट्रीय स्ट्रीमिंग कार्रवाई करने वाला पहला उच्च न्यायालय था, ये बात सही नहीं है। पहला अगर हम बात करें कौन सा सही नहीं है, सॉरी क्वेश्चन कौन सा सही नहीं है ये पूछा गया है। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो मित्रों तीसरा सही है और बाकी दोनों क्या है हमारे गलत हैं, क्योंकि गुजरात ही पहला न्यायालय स्ट्रीमिंग शुरू की गया था, यानी दोनों गलत हैं। सी ऑप्शन हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, क्या कह रहा है फिफ्टीन, निम्नलिखित बात पर विचार कीजिए और बताइए कितने सही सुमेलित हैं। तो क्या है हमारे पंद्रह का देखना है हमें।
बायोम वनस्पति, टुंड्रा, देवदार, फल, समशीतोष्ण पर्णपाती वन, ओक और मेपल, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, गुम्हार, नीच और चेरी, रेगिस्तान और यूफोबिया। तो यहाँ पे कौन सा युग्म सही सुमेलित हैं, कितने युग्म पूछे गए हैं सही सुमेलित हैं? तो यहाँ पर मित्रों अगर हम बात करें तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो उष्णकटिबंधीय वर्ष टुंड्रा, देवदार और फर मिलते हैं, बिल्कुल सही है। समशीतोष्ण पर्णपाती में ओक और मेपल मिलता है। उष्णकटिबंधीय वर्षावन में गुम्हार और चेरी नहीं मिलते हैं। रेगिस्तान में फोरबिया मिलता है, यानी तीसरा हमारा सही सुमेलित नहीं है, तीन हमारे सही सुमेलित हैं। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पशुओं, निम्नलिखित पशुओं पर विचार कीजिए और जनगणना की अवधि बताइए। बताइए जरा जनगणना की अवधि। तो बाघ प्रत्येक चार वर्ष बाद इसकी गणना होती है। बाघ की कितने वर्ष बाद? चार वर्ष बाद। गेंडा के बारे में अगर हम बात करें तो गेंडा की प्रत्येक छः वर्ष बाद गणना होती है। कितने वर्ष बाद? छः वर्ष बाद। हाथी के बारे में अगर हम बात करें तो हाथी की कितने वर्ष बाद? पाँच वर्ष बाद। तो कौन सा सही सुमेलित है? दो हमारा सही सुमेलित है। तो कौन सा है? केवल एक युग्म सही सुमेलित है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। क्या है? आर्थिक विकास एक बहुआयामी समृद्धि माना जाता है, जबकि आर्थिक वृद्धि एकल आयामी समृद्धि माना जाता है। तो इसका जस्ट अपोजिट होता है। बहुआयामी आर्थिक वृद्धि होती है और आर्थिक विकास एकल आयामी होता है, ये बात गलत है। आर्थिक विकास गुणात्मक और मात्रात्मक दोनों नहीं, आर्थिक विकास केवल आर्थिक वृद्धि यानी मात्रात्मक बताता है, जबकि आर्थिक वृद्धि हमें गुणात्मक और सॉरी मात्रात्मक दोनों बताती है। तो ऑप्शन दो भी हमारा गलत है, यानी डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम के संबंध में विचार कीजिए। वायु गुणवत्ता प्रबंधन के लिए एक राष्ट्रीय ढांचा तैयार करने का यह देश का पहला प्रयास है। क्या है? देश का पहला प्रयास क्या यही है। हाल ही में केंद्र सरकार ने दो हज़ार छब्बीस तक पीएम सांद्रण चालीस प्रतिशत कमी लाने का लक्ष्य निर्धारित किया है। सही है। पीएम टू पॉइंट फाइव के लिए स्वीकार वार्षिक मानक चालीस माइक्रोग्राम प्रति घन मीटर हैं। तो इनमें से कौन से सही हैं? तो मित्रों ये सारे सही हैं, यानी ऑप्शन डी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, राष्ट्रीय लॉजिस्टिक नीति दो हज़ार बाईस के संदर्भ में इस नीति का लक्ष्य पच्चीस तक लॉजिस्टिक लागत के लगभग आधा करना है। यह नीति वित्त मंत्रालय ने जारी की है। तो यहाँ पे बताना है कौन सा ऑप्शन सही है। तो ये दोनों ऑप्शन मित्रों क्या लग रहे हैं? सही लग रहे हैं, देखते हैं बिल्कुल। तो यहाँ पे दोनों ऑप्शन सही नहीं है, यानी दोनों ऑप्शन क्या है हमारे? गलत हैं। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन ट्वेंटी, ब्लैक कार्बन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह बायोमास के पूर्ण दहन द्वारा निर्मित होते हैं। यह ऊष्मा का एक अच्छा आवश्यक क्या है, अवशोषक होता है। बर्फ पर जमा होने पर यह एल्बिडो प्रभाव को कम करता है। उपरोक्त कथनों में से कौन से सही हैं? तो यहाँ पे बात करनी है कौन से सही होंगे। तो उपरोक्त कथनों में से दो और तीन हमारे क्या होंगे, सही होंगे। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21, पारिस्थितिकी तंत्र खाद्य श्रृंखला के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। सजीव पादप क्या है? सजीव पादप बायोमास अपरदन श्रृंखला में ऊर्जा की प्राथमिक स्रोत हैं। खाद्य श्रृंखला वर्गीकृत श्रेणियों की अपेक्षा करके सभी जीवों में शामिल करती है। इनमें से कौन सा सही होगा? तो मित्रों इनमें से खाद्य श्रृंखला वर्गीकृत श्रेणियों की अपेक्षा करके सभी शामिल करते हैं, ये बात सही है, जबकि सजीव पादप बायोमास अपरदन करते हैं, यानी ऑप्शन बी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं 22, राष्ट्रीय तकनीकी वस्त्र मिशन कौशल विकास और उद्यमशीलता मंत्रालय द्वारा प्रारंभ किया गया था। यह भारत सरकार ने तकनीकी वस्त्र खंड स्वचालित मार्ग के तहत उनचास प्रतिशत एफ डी I की अनुमति प्रदान की है। उपरोक्त कथनों में से कौन से सही हैं? तो यहाँ पे यदि हम बात करें उपरोक्त कथनों में से कौन से सही हैं, तो उपरोक्त कथनों में से मित्रों दोनों कथन क्या है हमारे, गलत हैं, यानी ऑप्शन डी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 23, क्या कह रहा है 23? निम्नलिखित में से कौन सा कथन एशियाई खरगोश के बारे में सही है? मुख्यतः पश्चिम बंगाल में पाए जाते हैं। आईयूसीएन की रेड डेटा लिस्ट में सुरक्षा स्थिति में यह चिंतनीय है, तो ये बात सही है। पहली बात गलत है, ऑप्शन बी हमारा सही होगा, क्योंकि ये मुख्यतः कहाँ पर पाए जाते हैं? ये मुख्यतः एशियाई बिल्ली का प्रजाति का है और ये कारिकेल एशियाई सहयोग एशियाई कारिकेल के बारे में बताते हैं और इसका विस्तार राजस्थान, गुजरात क्षेत्र, पश्चिम बंगाल में नहीं, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र के रीजन में होता है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 24, सेमीकंडक्टर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्न नैनोमीटर मान वाले सेमीकंडक्टर्स ऑटोमोबाइल में प्रयुक्त होते हैं, जबकि उच्च नैनोमीटर मान वाले सेमीकंडक्टर स्मार्टफोन जैसे उपकरणों में प्रयोग किए जाते हैं। डोपिंग का उपयोग सेमीकंडक्टर में थोड़ी मात्रा में अशुद्धियों के लिए किया जाता है। ठीक है, तो बताना है इनमें से कौन सा सही है। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो मित्रों पहली बात गलत है, ठीक है, जबकि दूसरी बात हमारी सही है, बी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25, अपूर्व आर्थिक मंच ईईएफ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, करिए।
यह शंघाई सहयोग संगठन के तहत स्थापित एक मंच है। रूसी सुदूर पूर्व क्षेत्र के विकास पर लक्षित है। सातवां पूर्वी आर्थिक मंच हाल ही में व्लादिवोस्तोक में आयोजित किया गया है। उपरोक्त में से कौन से सही हैं? तो यहाँ पे यदि हम बात करें उपरोक्त में से कौन से सही होंगे, तो मित्रों उपयुक्त में से शंघाई सहयोग संगठन के तहत इस मंच की स्थापना नहीं की गई। इस मंच की अगर स्थापना के बारे में बात करें तो मित्रों इस मंच की स्थापना आर ई एफ विदेशी निवेश प्रोत्साहित करने के लिए की गई थी। ठीक है, रशियन फास्ट ईस्ट पोर्ट द्वारा। ठीक है, तो ऑप्शन दो और तीन सही होगा, यानी हमारा बी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26, एथेरियम विलय के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एथेरियम नेटवर्क पर माइनर्स की आवश्यकता को पूरी तरह से समाप्त कर देगा। यह एथेरियम नेटवर्क पर लेन देन की बेहद सुरक्षित बना देगा। उपरोक्त में से कौन से सही हैं? तो यहाँ पर यदि हम बात करें कौन से सही हैं, यहाँ पर ये दोनों हमारे क्या होंगे, सही होंगे। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। समुद्री फाइटोप्लांकटन के लिए महासागर अम्लीकरण लाभदायक होता है। प्रवाल निम्नीकरण समुद्र के अम्लीकरण का एक परिणाम है। एपीपेलेजिक क्षेत्र की तुलना में एबिसोपेलेजिक क्षेत्र में सी ओ टू का अधिक होती है। तो यहाँ पर बात करें कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो देखते हैं ऑप्शन में क्या बात की गई है। उपरोक्त कथनों में से अगर हम बात करें सही, तो ये तीनों कथन क्या हैं मित्रों हमारे सही हैं। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 28 पर। क्या कह रहा है 28? सकल राष्ट्रीय उत्पाद जीएनपी में एक अर्थव्यवस्था की सीमा पार आर्थिक गतिविधियों पर को भी ध्यान में रखा जाता है, बिल्कुल सही है। निवे निवल घरेलू उत्पाद एनडीपी अवधारणा का प्रयोग विश्व के विभिन्न अर्थव्यवस्थाओं की तुलना में किया जाना किया जाता है, ये बात सही नहीं है। निवल घरेलू उत्पाद ये नहीं होता, यानी ऑप्शन ए हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 29, जनप्रतिनिधि अधिनियम 1950 के संदर्भ में कथनों पर विचार कीजिए, करिए विचार। यह निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन की प्रक्रिया को निर्धारित करता है। यह मतदाता सूची तैयार की प्रक्रिया को निर्धारित करता है। यह मतदाताओं के योग्यता पर निर्धारित करता है। यह चुनाव आयोजन के लिए प्रशासनिक तंत्र प्रदान करता है। कौन सा कथन इसमें सही है, इसके बारे में बात की गई है। तो मित्रों यहाँ पर यह चुनाव आयोजन के प्रशासनिक तंत्र को प्रदान करता है, ये बात गलत है। बाकी ये तीनों सही हैं, ऑप्शन ए हमारा सही होगा। क्वेश्चन नंबर 30 देखते हैं, हाइड्रोडायनामिक ट्रैपिंग और सैल्यूबिलिटी ट्रैपिंग शब्दों का उपयोग किस संदर्भ में किया जाता है?
जल भृत कायाकल्प, कार्बन पृथक्करण, एक्वापोनिक्स, फाइटोमेडिएशन। तो ये है हमारा कौन सा? ये है हमारा कार्बन पृथक्करण। किसके लिए? कार्बन पृथक्करण के लिए। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 31, जनजाति और प्रमुख निवास क्षेत्र। तो बताना है कौन सी जनजाति कहाँ पर है। तो हट्टी जनजाति हिमाचल प्रदेश में है, बिल्कुल बात सही है। नारी कोरवन तमिलनाडु में है, बिंजिया छत्तीसगढ़ में है, बेट्टा कुरबा कर्नाटक में, यानी ये चारों क्या है हमारे सही सुमेलित हैं। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 32, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। टील कार्बन आर्द्रभूमि और मीठे पानी के वातावरण में संग्रहित कार्बन है। रेड कार्बन हिम और बर्फ पर उपस्थित जैविक कणों के माध्यम से जारी कार्बन है जो एल्बिडो को कम करता है। पर्पल कार्बन वायु या औद्योगिक उत्सर्जन से अवशोषित किया गया कार्बन होता है। उपरोक्त में से कौन से सही हैं? तो यहाँ पे यदि हम बात करें उपरोक्त में से तीनों क्या हैं हमारे सही हैं। ऑप्शन कौन सा सही होगा? डी ऑप्शन हमारा सही होगा। किस्टोन प्रजातियों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। किस्टोन प्रजातियां कम कार्यात्मक अतिरेक बाहुलता रखती हैं। प्रेरी कुत्तों को एक क्रिस्टोन प्रजाति माना जाता है। उपरोक्त कथनों में से कौन से सही हैं? केवल एक, केवल दो, एक और दो, ना एक ना दो। तो यहाँ पे बात करते हैं कौन से हैं, तो ये दोनों बातें क्या है मित्रों, बिल्कुल सही हैं, यानी सी ऑप्शन हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 34, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। टीयर वन पूंजी का मुख्य रूप से शेयर पूंजी को घोषित भंडार होते हैं। टीयर टू पूंजी की हानि अवशोषण क्षमता टीयर वन पूंजी की कम है। उपरोक्त कथनों में से कौन से सही हैं? तो यहाँ पर यदि हम बात करें उपरोक्त में से दोनों कथन हमारे सही हैं, यानी सी ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर 35, हाल ही में समाचारों में देखा गया डार्ट मिशन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? इसरो का नया अंतरिक्ष अन्वेषण उपकरण जिसे गगनयान के साथ जोड़ा जाएगा, नासा का ग्रही रक्षा के लिए नई काइनेटिक इफेक्टर विधि जहां एक डार्ट अंतरिक्ष यान क्षुद्र ग्रह डिमोर्फोस से टकराया, डीआरडीओ की नई उच्च परिसिद्ध मिसाइल रक्षा प्रणाली, यूरोपीय एजेंसी नया डिबेरी रिमूवल रोबोट किस जिसे वर्ष दो हज़ार तीन तेईस में लॉन्च किया जाएगा। तो यहाँ पर बात करनी है किसके, क्वेश्चन नंबर 35। तो डार्ट मिशन क्या है? डार्ट मिशन है हमारा नासा का ग्रही काइनेक्टर इम्पैक्टर विधि, जहां एक डार्ट अंतरिक्ष यान क्षुद्र ग्रह डिफॉर्मेशन से टकराया, यानी ऑप्शन बी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 36, देखते हैं 36 क्या कह रहा है। कार्बन क्रेडिट व्यापार के संदर्भ में कथनों पर विचार करिए। विकासशील देशों में एक कंपनी अपनी कार्बन क्रेडिट को विकसित कर देश में कंपनी को हस्तांतरित कर सकती है। भारत का multi commodity exchange carbon credit के व्यापार करने वाला एशिया का पहला एक्सचेंज है। उपरोक्त में से कौन सा सही है? तो यहाँ पर यदि हम बात करें उपरोक्त में से ये में Bharat multi commodity exchange carbon credit का व्यापार करने वाला पहला एक्सचेंज है। ये बात बिल्कुल सही है। ऑप्शन कौन सा सही होगा? बी ऑप्शन हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 37 पर और बताना है इनमें से कितने सही सुमेलित हैं। तो कौन से सही सुमेलित हैं तो देखते हैं। कैडमियम कीटनाशक है, हाइड्रोक्लोरिक एचिंग है, ओजोन पेपर ब्लीचिंग है, लिथियम हाइड्राइड है, सिरेमिक है, मतलब लिथियम हाइड्राइड सिरेमिक है। तो यहाँ पर ये चारों युग्म क्या है मित्रों? बिल्कुल सही सुमेलित हैं, यानी ऑप्शन डी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 38, निम्नलिखित युग्मों में प्रचार कीजिए। करिए विचार, क्या है? मुद्रास्फीति के विशेषताएं और प्रकार। बढ़ती ग्लोपिंग, दो अंकों या तीन अंकों की मुद्रास्फीति सीमा में चल रही मुद्रास्फीति, सॉरी इसको पहले सही करना है। बढ़ती मुद्रास्फीति क्या कहलाती है? ग्लोपिंग। दो अंकों या तीन अंकों की सीमा में चल रही मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति में अड़चन, बोटल नेक, मांग पक्ष बाधाओं, खतरों या कुप्रबंधन के कारण उत्पन्न होती है। कोर मुद्रास्फीति, ऊर्जा और खाद्य कीमतों पर जोर। उपयुक्त युग्मों में से कितने सही हैं? तो यहाँ पर यदि हम बात करें ऑप्शन कौन सा सही होगा? ऑप्शन ए हमारा सही होगा, केवल एक यहाँ पर सही है। तो अगर हम बात करें यहाँ पर ग्लोपिंग क्या होती है, ग्लोपिंग के बारे में अगर हम बात करें, हम्म, हम्म, सबसे पहले आती है बढ़ती मुद्रास्फीति। बढ़ती मुद्रास्फीति को क्या बोलते हैं? दो अंकों या तीन अंकों यानी 20%, 100% या 200% की सीमा में चलने वाली बहुत अधिक चल रही मुद्रास्फीति को क्या कहते हैं? बढ़ती मुद्रास्फीति कहते हैं। ये बात सही है। मुद्रास्फीति में अड़चन यानी बोटल नेक क्या होती है? मुद्रास्फीति में अड़चन, मुद्रास्फीति में अड़चन तब होती है जब आपूर्ति में भारी गिरावट, मांग पक्ष बाधाओं, खतरों या कुप्रबंधन के कारण उत्पन्न में बाद कारण उत्पन्न होती है। नहीं, जब मांग पूर्ति में क्या हो, भारी गिरावट हो, बाधाओं हो, खतरों के कुप्रबंधन के कारण उत्पन्न हो, ठीक है, कैसे कुप्रबंधन के कारण उत्पन्न होती है तो उसे क्या बोला जाता है? उसे बोला जाता है मुद्रा स्फीति में अड़चन, बोटल नेक, ठीक है, जिसे संरचनात्मक मुद्रास्फीति भी कहते हैं, यानी ये सही सुमेलित नहीं है। कोर मुद्रास्फीति क्या होती है? अगर कोर मुद्रास्फीति के बारे में बात करें, ऊर्जा या खाद्य वस्तुओं को छोड़कर सभी वस्तुओं और सेवाओं के मूल्यों की वृद्धि को दर्शाती है। इनको छोड़कर जो दर्शाती है उसे कोर मुद्रास्फीति बोलते हैं। ये भी गलत है, यानी केवल एक सही है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 39, निम्नलिखित में से कौन से कार्य भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किए जाते हैं? कौन से कार्य भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा किए जाते हैं? तो एक रुपये के विनिमय दर पर स्थिर करता है, एक वित्तीय प्रणाली नियामक पर्यवेक्षक का काम करता है, सही है। उन सभी मुद्रा नोटों और सिक्कों को जारी करता है जो भारत में प्रचलन हैं, तो उन सभी नोटों को नहीं करता है, केवल एक और दो सही हैं, पाँच को नहीं करता, यानी ऑप्शन बी हमारा सही होगा। क्वेश्चन नंबर 40, बाजार एकीकरण के बढ़ते क्रम में निम्नलिखित को व्यवस्थित कीजिए। सीमा शुल्क संघ, मुक्त व्यापार, सामान्य बाजार, अधिमान्य व्यापार, उनमें से सही उत्तर बताइए। तो यहाँ पे सही उत्तर के बारे में जानें तो अधिमान्य व्यापार, फिर मुक्त व्यापार, फिर आपका सीमा शुल्क, फिर सामान्य बाजार, यानी ऑप्शन ए हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 41 के पास, देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सी गिद्ध प्रजाति भारत में पाई जाती है? सिलेंडर गिद्ध प्रजाति, इजिप्टियन गिद्ध, श्रेनियस गिद्ध, रेड हेडेड गिद्ध, बियर्ड हेडेड कैलिफोर्निया। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो सभी प्रजातियाँ पाई जाती हैं केवल कैलिफोर्निया कॉन्डोर प्रजाति को छोड़कर। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 42 पर और देखते हैं 42 क्या कह रहा है। संकेतक प्रजातियों निगरानी कर रहे जीव विज्ञानियों के लिए सभी कभी-कभी प्रारंभिक चेतावनी के रूप में कार्य करती हैं। मैक्रोफोलिक सल्फर डाइऑक्साइड के प्रति संवेदनशील होते हैं। उपरोक्त कथनों में से कौन से सही हैं? केवल एक, केवल दो, एक और दो, न एक न दो। तो यहाँ पे यदि हम बात करें तो कौन सा होगा? दोनों बातें हमारी बिल्कुल सही होंगी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 43 क्या कह रहा है 43? मुद्रास्फीति कुंडली एक ऐसी स्थिति है को दर्शाता है जिसे वेतन मूल्यों के रूप में बढ़ता है और तथा मूल्य भी वेतन के रूप में खिंचते हैं। मुद्रास्फीति अंतर कुल सरकारी खर्च को अतिरिक्त राष्ट्रीय आय के अतिरेक को संदर्भित करता है। उपरोक्त कथनों में से कौन से सही हैं? केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों, ना एक ना दो। तो यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे बात करें तो कौन सी बात होगी सही? एक हमारा सही होगा, दो हमारा गलत होगा, यानी केवल एक सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 44।
निम्नलिखित नाम मात्र की प्रभावी विनिमय दर एन ई ई आर एक वास्तविक प्रभावी विनिमय दर आर ई ई आर के सापेक्ष मूल्यों या लागतों द्वारा समायोजित किया जाता है। आर बी आई भारतीय रुपए के नियर और रेयर के सूचकांक को संकलित करता है। तो यहाँ पे कौन सी बात सही है? आर बी आई वाली बात सही है और रियर रियर सापेक्ष मूल्य वाली बात सही नहीं है। वे लोकप्रिय और कॉपिटल तमिल खेवनहार के नाम से जाने जाते थे, जिन्होंने 1905 में बंगाल विभाजन के बाद राजनीति में प्रवेश किया, कर लिया प्रवेश, और उन्होंने स्वदेशी प्रचार सभा, धर्म सभा, नेसोप सलाई, देश बीमा ना संगम आदि जैसी कई संस्थाओं की स्थापना की। वर्ष 1906 में उन्होंने स्वदेशी स्टीम नेविगेशन कंपनी के नाम से भी स्वदेशी मर्चेंट शिपिंग संगठन की स्थापना की। उपरोक्त वर्णन निम्नलिखित में से किस एक स्वतंत्रता सेनानी के संबंध में है? तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो कौन सी बात हमारी सही होगी? तो यहाँ पर उपरोक्त में से कोई भी सुमेलित नहीं है। यदि हम इसमें बात करें तो उपयुक्त विवरण किसका है? बी ओ चिदम्बरम पिल्लई के बारे में है। किसके बारे में है? बी ओ चिदम्बरम पिल्लई। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 46। बेजी भूलन बोटो निम्नलिखित जानवरों के प्रजाति क्षेत्रीय नाम हैं, क्या हैं जरा इसको समझते हैं। फिशिंग कैट, फ्रेश वॉशर किसके हैं? ये नाम है फ्रेश वाटर डॉल्फिन के। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 47। नियोजन के प्रकार संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, करिए। नियोजन सोवियत संघ नियोजन मॉडल अनिवार्य प्रकार का नियोजन का असली उदाहरण था, नहीं है। नियोजन को सांकेतिक प्रकार के बाजार मूल्य प्रणाली में बदलने पर केंद्रित था, नहीं। ये बाजार पर नियंत्रण पर केंद्रित था, यानी दोनों गलत हैं, डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48। निम्नलिखित में से कौन सा कथन मुद्रा संस्तर के संबंध में सही नहीं है? कौन सा कथन मुद्रा संस्तर के संबंध में सही नहीं है? पहला, ई संस्तर आमतौर पर हल्के रंग का होता है, ये बात सही है। सी संस्तर स्प्रेलाइट के रूप में जाना जाता है, सही है। ए संस्तर उपसमूह संस्तर के रूप में होता है, ये बात सही नहीं है। और उपरोक्त में से कौन सा सही नहीं है? सी सही नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं ऑप्शन 49। जैव संचयन एकल ट्रॉफिक स्तर तक सीमित है। जैव आवर्धन में प्रदूषक अल्पकालिक और जैविक रूप में निष्क्रिय होना चाहिए। उपरोक्त कथनों में से कौन से सही हैं? केवल एक, केवल दो और केवल दोनों और ना एक ना दो, तो केवल एक सही है। जैविक संचयन एकल ट्रॉफिक स्तर के तक सीमित होता है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 50, प्रोजेक्ट 17A क्या है? प्रोजेक्ट 17A निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? भारत में खाद्यान्न के उत्पादन बढ़ाने के लिए बायो इंजीनियरिंग कीटनाशक बनाने का परियोजना, भारतीय नौसेना द्वारा स्टील्थ गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट्स की एक श्रृंखला को निर्माण की परियोजना, आईआईटी मद्रास में सबसे तेज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सक्षम सुपर कंप्यूटर की परियोजना, या इनमें से कोई नहीं। तो ये है प्रोजेक्ट 17A, भारतीय नौसेना द्वारा स्टील्थ गाइडेड मिसाइल फ्रिगेट्स एक श्रृंखला का निर्माण करना। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 51 पर। भारत में गरीबी आकलन में गठित निम्नलिखित समितियों पर विचार करिए। अलग, लकड़वाला, तेंदुलकर और रंगराजन, कौन सी समितियां गठन अकाल क्रमानुसार सही है? तो अगर हम बात करें इन समितियों के गठन का, तो स्वतंत्रता के बाद गरीबी आकलन के लिए अलग-अलग कमेटियां बनी थीं। तो अगर हम बात करें सबसे पहले बी एम दांडेकर समिति बनी थी, ठीक है। उसके बाद बात करें अलग समिति तो 1979 में बनाई गई थी, ठीक है। लकड़वाला 1993 में बनाई गई थी। तेंदुलकर के बारे में बात करें तो मित्रों तेंदुलकर समिति 2009 में बताई बनाई गई थी, ठीक है। रंगराजन कमेटी के बारे में बात करें तो 2014 में बनाई गई थी। तो इनके हिसाब से स्थापित करें तो ऑप्शन डी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 52, निम्नलिखित में से जैव विविधता के ह्रास में संभावित आवास विखंडन, प्रदूषण, संसाधन अत्यधिक में से कौन सा विकल्प सही है? तो ये चारों विकल्प सही हैं। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 53 पर और देखते हैं 53 क्या कह रहा है। यह वनस्पति आवरण रहित भूमि विस्तार मृदा से एक समान रूप से पतली परतों के रूप में संदर्भित करता है। वर्षा बूंदों मृदा के कणों को अलग कर देती है जो अपवाह के रूप में निक्षेपण बिंदु से नीचे की ओर प्रवाहित होते हैं। उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? तो उपरोक्त में से मित्रों हमारा परत अपरदन सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 54, इकोटोन के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। करिए विचार। यह दो या दो से अधिक विभिन्न प्रजाति परिस्थितियों पारिस्थितियों तंत्रों के बीच एक संक्रमण क्षेत्र मैंग्रोव वन इकोटोन के उदाहरण प्रस्तुत करता है। इकोटोन के क्षेत्र में कोर प्रभाव दिखाई देता है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? तो यहाँ पर यदि हम बात करें कौन सा इसमें सही होगा? तो यहाँ पे ये तीनों बातें बिल्कुल सही होंगी, ऑप्शन ए हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 55, हाइड्रोजन के प्रकार स्रोत ब्राउन हाइड्रोजन प्राकृतिक गैस, ग्रे हाइड्रोजन नवीकरणीय ऊर्जा, ब्लू हाइड्रोजन कोयला, उपरोक्त युग्मों में से कितने सही हैं? तो यदि हम बात करें उपरोक्त युग्मों में से कितने सही हैं, तो उपरोक्त युग्मों में से कोई युग्म नहीं है। ठीक है, कोई युग्म सही सुमेलित नहीं है। ठीक है, कितने युग्म सही हैं? कोई युग्म सही सुमेलित नहीं है। तो अगर हम देखें ब्राउन हाइड्रोजन क्या होती है, क्या ब्राउन हाइड्रोजन के प्रकार अगर हम बात करें तो यहीं पे ब्राउन हाइड्रोजन कोयले का उपयोग किया जाता है। ब्राउन हाइड्रोजन के लिए किसका प्रयोग? कोयले का प्रयोग। ठीक है, ग्रे हाइड्रोजन के बारे में बात करें तो हाइड्रोजन प्राकृतिक गैस और ब्लू हाइड्रोजन नवीकरणीय गैस। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 56, पारिस्थितिकी निकेत के संबंध में विचार कीजिए। प्रतिस्पर्धा, अंतिम सीमा, रियलाइज्ड निकेत, मूल निकेत व्यवहार होता है, ये बात गलत है। किसी भी दो प्रजातियों में समान निकेत में नहीं हो सकते, ये बात सही है। ऑप्शन बी हमारा सही होगा। क्वेश्चन नंबर 57, एकीकृत जल संसाधन प्रबंधन I W R M के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। I W R M के अंतर्गत वन वाटर अप्रोच मानता है कि सभी प्रकार के जल आन है, चाहे उसका स्रोत कुछ भी हो। ठीक है, बात सही है। ठीक है, पारंपरिक प्रबंधन के तहत जल के कई बार पुनः उपयोग पुनर्चक्रण किया जाता है, नहीं। I B W R M पेयजल, अपशिष्ट जल, वर्षा जल को सामूहिक रूप से प्रबंधन करता है, ये बात सही है, यानी एक और तीन सही होंगे। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 58 पर। वनस्पतियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कवक में क्लोरोफिल पूरी तरह क्या है? कवक में क्लोरोफिल पूरी तरह से अनुपस्थित होता है। लाइकेन, शैवाल और कवक का नियोजन होता है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो मित्रों उपरोक्त कथनों में से दोनों कथन हमारे सही हैं। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 59, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संयुक्त राष्ट्र द्वारा 23 के मोटे अनाज के अंतर्राष्ट्रीय रूप में मनाने की बात की गई है, ये बात क्या है मित्रों? बिल्कुल सही है। वर्ष 2000 भारत मोटे अनाज राष्ट्रीय वर्ष को घोषित किया गया था, ये भी राजस्थान भारत के शीर्ष मोटे अनाज उत्पाद होते हैं। मोटे अनाज जैसे ज्वार, बाजरा, मक्का मोटे अनाज के रूप में जाने जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 60, विभिन्न नियोजन प्रस्तावों के संबंध में सही कालानुक्रम के बारे में बताइए। क्या सही कालानुक्रम के बारे में क्या करना है?
बताना है। ठीक है, देखते हैं। जन योजना, गांधीवादी योजना, सर्वोदय योजना, विश्वरैया योजना। तो यहाँ पे सही कालानुक्रम की बात करें तो गांधीवादी योजना, वैश्वर्या योजना, जन योजना, सर्वोदय योजना, ये क्रम सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 61, निम्नलिखित में से किस वस्तु को वस्तु और सेवा कर के तहत छूट दी गई है? तो अगर हम बात करें किस वस्तु को दी गई है उसके बारे में, तो ऑप्शन मछली, ताजे जल, अदरक, बिना भुने हुए कॉफ़ी बीन्स, खादी, फाइबर। तो यहाँ पर किसे दी गई है? तो यहाँ पर इन को छोड़कर सभी को दी गई है। ठीक है, जीएसटी के तहत छूट। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 62 पर। निम्नलिखित कथनों में कौन सा मिशन जलवायु परिवर्तन राष्ट्रीय योजना का हिस्सा नहीं है? उन्नत ऊर्जा दक्षता के लिए राष्ट्रीय मिशन, हरित भारत के लिए राष्ट्रीय मिशन, सतत कृषि के लिए राष्ट्रीय मिशन, राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन। तो यहाँ पे यदि हम बात करें कौन सी बात सही है तो ऑप्शन डी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 63, हाल ही में समाचारों में देखा गया सिनर्जी अभ्यास में से किससे संबंधित है? साइबर सुरक्षा, नवीकरणीय ऊर्जा, रक्षा सहयोग, इलेक्ट्रिक कार। तो यहाँ पे यदि हम बात करें कौन सा होगा तो ये होगा हमारा सिनर्जी अभ्यास, कौन सा? साइबर सुरक्षा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 64, भारत में विनिवेश नीति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। रणनीतिक विनिवेशक एक केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम सीपीएसई की सरकार की 25% हिस्सेदारी तक एक बिक्री करता है। भारत एल्युमिनियम कंपनी बालको रणनीतिक विनिवेश प्रक्रिया से गुजरने वाली पहली पीएसयू थी। तो यहाँ पर यदि हम बात करें कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो मित्रों ये दोनों ऑप्शन क्या हैं? गलत हैं। ऑप्शन डी होगा। रणनीतिक विनिवेश सार्वजनिक क्षेत्र में हमारी हिस्सेदारी कितनी है? 25% नहीं, ये हिस्सेदारी कितनी की गई है? 50%। अगर हम बालको के बारे में बात करें तो बालको हमारा पहली पीएसयू नहीं थी रणनीतिक विनिवेश की प्रक्रिया में, पहली पीएसयू थी पीएसयू बालको, ठीक है, modern food enterprises enterprises limited. Next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 65, निम्नलिखित में से कौन सा कानून राष्ट्रीय हरित अधिकरण एनजीटी के दायरे में नहीं आता है? तो जरा देखते हैं कौन सा कानून एनजीटी के दायरे में नहीं आता है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972, ठीक है, तो यही एनजीटी के दायरे से बाहर है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 66, निम्नलिखित में से कौन सा घटक प्रतिरक्ष प्ररक्षित निधि की श्रेणी में आता है? तो प्रेरक्षी श्रेणी की निधि में आएगा तो वो है हमारा ये केंद्रीय बैंक सरकार द्वारा शुद्ध ऋण, केंद्रीय बैंक वाणिज्यिक बैंकों द्वारा शुद्ध ऋण, यानी तीनों आएंगे। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 67 पर।
पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ये राज्य निर्वाचन आयोग में पंजीकृत हैं। ये ऐसे पंजीकृत दल हैं जिन्होंने आम चुनाव या राज्य चुनावों में राज्य स्तरीय दल तक बन सकने के लिए पर्याप्त मत हासिल नहीं किया है। ये पंजीकृत दल हैं जिन्होंने कोई चुनाव नहीं लड़ा है। वो मान्यता प्राप्त दलों को प्राप्त सभी लाभों का उपभोग करते हैं। तो यहाँ पर यदि हम बात करें तो ये राज्य निर्वाचन आयोग में पंजीकृत हैं, ये बात गलत है। ठीक है, राज्य निर्वाचन आयोग में पंजीकृत नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 68 और देखते हैं 68 क्या कह रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन मुद्रास्फीति कर के संबंध में सही नहीं है? यह एक ऐसे परिदृश्य को दर्शाता है जिसमें सरकारी ऋण वास्तविक मूल्य की वृद्धि करता है। नहीं, यही स्टेटमेंट हमारा क्या होगा? गलत होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 69। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। हरमल मिर्च, तोमेंगल संतरा, डॉले खुरसन मिर्च, ठीक है, और हाथी मिर्च मणिपुर। तो भौगोलिक संकेतक जीआई टैग किस मिर्च को कहाँ पर दिया गया है? तो हरमल मिर्च का जीआई टैग के बारे में बात करें तो ये कहाँ पर है? ये गोवा में है, बिल्कुल सही है। इसके बाद तोम सोंग संतरा के बारे में बात करें तो ये मेघालय नहीं, ये कहाँ पर है मित्रों? मणिपुर में है। डाले खुरसिन मिर्च सिक्किम में है, सही है। बड़ी इलायची हाथी मिर्च मणिपुर में है, ये भी सही है। तो कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तीन युग्म हमारे सही सुमेलित होंगे। कितने युग्म? तीन युग्म, यानी ऑप्शन सी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 70। भारत में कृषि प्रमुख गैर प्रमुख छोटे बंदरगाहों के संदर्भ में कथनों पर विचार कीजिए। दोनों प्रमुख गैर प्रमुख छोटे बंदरगाह भारतीय बंदरगाह अधिनियम 1908 के तहत प्रशासित हैं। प्रमुख व गैर प्रमुख बंदरगाहों दोनों प्रकार के बंदरगाहों का स्वामित्व और प्रबंधन केंद्र सरकार के पास नहीं है। उपरोक्त कथनों में से कौन से कथन सही नहीं हैं? तो यहाँ पर यदि हम बात करें, ये दोनों कथन क्या है हमारे सही नहीं हैं। दोनों प्रमुख गैर प्रमुख बंदरगाहों को बंदरगाह अधिनियम 1908 के तहत प्रशासित नहीं किया जाता है। दोनों बंदरगाह किए जाते हैं क्या? ठीक, उन्नीस सौ तिरसठ के। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 71 पर। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन संबंध के बारे में, Stockholm convention, Basel convention, Rotterdam convention. तो यहाँ पे बताना है कौन सा सही सुमेलित है। तो यहाँ पे मित्रों कोई भी सही सुमेलित नहीं है, क्योंकि स्टॉकहोम कन्वेंशन जो था वो स्थायी कार्बनिक प्रदूषकों के कम करने की बात करता था। बेसल कन्वेंशन के बारे में बात करें तो बेसल कन्वेंशन कीट Basel convention sorry Rotterdam convention कीटनाशकों में और बेसल कन्वेंशन सीमा अपशिष्ट के बारे में था। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 72। कभी-कभी समाचार पत्र में देखा गया ऑपरेशन गियर बॉक्स किससे संबंधित है? तो ऑपरेशन गियर बॉक्स के बारे में बात करें तो ये नशीली दवाओं की तस्करी से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 73, कृषि लागत मूल्य आयोग सी ए सी पी के संदर्भ में कथनों पर विचार कीजिए। 73, तो यहाँ पर मित्रों कौन सा सही नहीं है? यह वित्त मंत्रालय के संलग्न कार्यालय के रूप में कार्य करता है? नहीं। इसकी सिफारिशें सरकार के लिए बाध्यकारी भी नहीं है। दोनों गलत हैं। ऑप्शन डी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 74 पर, वेस्ट पहल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसका उद्देश्य महिलाओं को विज्ञान, प्रौद्योगिकी, इंजीनियरिंग प्रोत्साहित करना है। बिल्कुल बात सही है। गैर वैज्ञानिक पृष्ठभूमि वाली महिलाएं भी इसमें के लिए पात्र हैं? नहीं। यह विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा कार्यान्वित किया जाता है? नहीं। अगर इसकी बात कार करें तो यह विज्ञान और प्रौद्योगिकी पृष्ठभूमि वाली महिलाएं ही इसमें शामिल हैं। ठीक है, ठीक। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 75 पर, यानी ये ए ऑप्शन सही होगा इसका, एक ही सही है, दो सही, तीन सही नहीं। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 75 के पास। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जैव परख वायु एसेस ऐसे परीक्षण हैं जिनका आमतौर पर प्रदूषण अध्ययन में उपयोग किया जाता है। अम्ब्रेला स्पीसीज का संरक्षण स्वचालित रूप से अन्य प्रजातियों तक विस्तृत होता है। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों, ना एक ना दो। तो यहाँ पर बात करें कौन सा कथन सही नहीं है, तो ये दोनों कथन हमारे क्या हैं, सही हैं। ऑप्शन सी हमारा सही होगा। क्वेश्चन नंबर 76, निम्नलिखित में से कौन से अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का उद्देश्य है? अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली में वित्तीय स्थिरता को सुरक्षित करना, विनिमय दर स्थिरता को बढ़ावा देना, दुनिया भर में कम करना, विकासशील देशों को अवसंरचना विकास के लिए दीर्घकालीन ऋण देना। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन करिए। तो यहाँ पर सही उत्तर का चयन करना है। तो मित्रों ये हमारी तीनों बातें सही हैं, चौथा सही नहीं है, ऑप्शन सी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 77, प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्र ऋण पीएसएल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। करिए विचार मित्रों। क्या है? निर्यात ऋण प्राथमिकता क्षेत्र में ऋण संबंधी मानदंडों को अंतर्गत आता है, सही है। लघु बचत बैंक में समायोजित निबल ऋण ए एन बी सी पचासी प्रतिशत पी एस एल के लिए आवंटित नहीं, ये पचासी प्रतिशत पी एस एल के लिए आवंटित नहीं किए जाते हैं, ये सतहत्तर प्रतिशत पी एस एल के लिए आवंटित, सत्तर प्रतिशत सॉरी पी एस एल के लिए आवंटित किए जाते हैं। यानी दूसरा गलत, पहला सही। कौन सा सही होगा? ए ऑप्शन हमारा सही होगा। क्वेश्चन नंबर 78, निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्राथमिक घाटे का सबसे अच्छा वर्णन करता है? राजकोषीय घाटे ब्याज भुगतान के बीच का अंतर, राजस्व घाटे और राजस्व घाटे राजस्व प्राप्तियों के बीच का अंतर, ठीक है, शेयर सरकार और आय के बीच का अंतर। तो यह आपका राजकोषीय और ब्याज भुगतान के बीच के अंतर को प्रदर्शित करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 79, अंतःजैविक क्रियाओं के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। सहभोजता एक जाति लाभान्वित होती है और दूसरी नकारात्मक रूप से प्रभावित नहीं, ये बात गलत है। यह सहजीविता एक प्रजाति का नुकसान होता है, दूसरी प्रजाति अप्रभावित रहती है, ये बात सही है। ऑप्शन बी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 80 पर, देखते हैं निम्नलिखित में से किस केंद्रीय सार्वजनिक बैंक के उद्यम में महारत्न का दर्जा प्राप्त है। तो ये है हमारा कौन कौन सा, भारत हैवी महारत्न है, ठीक है, पेट्रोलियम महारत्न है, कोल इंडिया महारत्न है, भारत ये नवरत्न है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स नवरत्न है, पावर कॉरपोरेशन ये महारत्न है, यानी ऑप्शन बी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 81, समुद्री जल सीएमएफ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। करिए विचार भाई, क्या है, इसका मुख्यालय बहरीन में है, बिल्कुल सही है। वर्तमान में अमेरिकी नौसेना सीएमएफ के नेतृत्व कर रही है, ये भी सही है। भारत सीएमएफ का सदस्य नहीं है, ऑप्शन ए हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 82, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। आरआरबी के उद्देश्यों में से एक समाज के लोगों को शून्य ब्याज ऋण प्रदान करना। वर्ष उन्नीस सौ सतासी में केलकर समिति के सुझावों के बाद सरकार नए आरआरबी की स्थापना बंद करना कर दिया है। उपरोक्त समिति में कौन से सही नहीं है? तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, जबकि दूसरा पहला स्टेटमेंट हमारा क्या है, गलत है, यानी ऑप्शन ए हमारा सही होगा क्योंकि नहीं पूछा था। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 83 पर। क्या है 83? भारत में आयकर एक प्रकार का समानुपातिक कराधान है, ये बात क्या है, सही नहीं है। भारत में वस्तु एवं सेवा प्रगामी कराधान का एक प्रकार है, ये भी बात क्या है, गलत है। दोनों में कौन कथन सही नहीं है, एक भी कथन सही नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 84, क्या कह रहा है 84? इस योजना के अंतर्गत एनएफएसए 2013 के तहत पहले से ही उपलब्ध कराए जा रहे 5 किलोग्राम सब्सिडी युक्त खाद्यान्न के अतिरिक्त 2.5 किलो अनाज मुफ्त उपलब्ध कराए नहीं, पूरा अनाज मुफ्त उपलब्ध, यह वित्त मंत्रालय के अंतर्गत संचालित है, ये बात सही है। ऑप्शन बी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 85 पर, देखते हैं निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। C R I S P R तकनीक का प्रयोग अनुवांशिक रोगों के उपचार के लिए किया जाता है, सही है। Sickle cell anaemia autosomal recessive trait है जो केवल पुरुषों को प्रभावित करती है, नहीं, ये स्त्री पुरुषों, पुरुष स्त्रियों को प्रभावित करती है। ऑप्शन ए हमारा सही होगा। ठीक है, ये केवल पुरुषों को प्रभावित नहीं करती है। ठीक है, अगर हम बात करें तो ये अनुवांशिक है।
अनुवांशिक रोग है और ये दोनों को क्या है, प्रभावित करता है, यानी पुरुष और महिला दोनों को। क्वेश्चन नंबर 86, निम्नलिखित में से कौन से संभावित से एकामात एक आक्रामक प्रजाति के रूप में क्या हैं बताए जाते हैं? क्या निवास स्थान नुकसान, जैव विविधता का नुकसान, फसल उपज वृद्धि, समुद्री मीठे पानी का क्षरण। तो यहाँ पर यदि बात करें कौन सी बातें सही होंगी तो फसल उपज का उच्च वृद्धि नहीं होगा, बाकी ये तीनों सही होंगी, यानी सी ऑप्शन हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 87 पर, देखते हैं क्या कह रहा है 87। निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। निवारक निरोध सुरक्षा प्रावधान तत्समय शत्रु अन्य देशी पर भी लागू होते हैं। सर्वोच्च न्यायालय पर किसी निरोध मामले की बात नहीं होती है। तो ये बात क्या है? ये दोनों बातें मित्रों पूर्णतः गलत हैं। ऑप्शन डी हमारा सही होगा। क्वेश्चन नंबर 88, जायद फसल ऋतु की अवधि जुलाई से अक्टूबर तक होती है। जायद फसल की अवधि कितनी होती है? जुलाई से अक्टूबर। नहीं, जायद फसल की अवधि जुलाई से अक्टूबर नहीं होती। ज्वार रबी की फसल है जबकि अलसी खरीफ की फसल, ज्वार खरीफ की फसल है। ठीक, ये भी हमारी बात गलत है क्योंकि जायद फसलों के बारे में बात करें तो ये मार्च और जून के मध्य होती है। कौन सी? मार्च और जून के मध्य। ठीक, तो ऑप्शन डी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 89 पर, देखते हैं inflatable aerodynamic decelerator, inflatable aeromic dynamic decelerator. ठीक है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष डिजाइन और विकसित किया गया, ये बात क्या है? सही है। यह विशेषता रॉकेट के समाप्त खर्च हो चुके चरणों को रिकवरी हेतु निर्मित है, बात सही है। दोनों बातें हमारी क्या हो जाएंगी? सही हो जाएंगी। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 90, जैव विविधता हॉटस्पॉट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। करिए विचार भैया। जैव विविधता हॉटस्पॉट के रूप में अर्हता प्राप्त करने के लिए एक क्षेत्र को अपने मूल परिवेश से कम 70% से वंचित होना चाहिए, बात सही है। भारत में केवल दो जैव विविधता हॉटस्पॉट हैं, तो यहाँ पर कौन सी बात सही है? तो मित्रों यहाँ पर एक सही है, दूसरी सही नहीं है। ऑप्शन ए हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 91 पर, क्या कह रहा है 91, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। मेदिनी पुरस्कार योजना पर विचार कीजिए। पुरस्कार केवल भारतीय लेखकों को दिया जाता है। ओके, लेखक कार्य भारत में सभी अनुसूचित भाषा में लिखा जाना चाहिए। ओके, यह काल पर्यावरण से जुड़े विषयों से संबंधित होना चाहिए, ये बात बिल्कुल सही है, दूसरी बात गलत है। ऑप्शन सी हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 92, लिजियोनेलोसिस क्या है? लिजियोनेलोसिस के संदर्भ में यह एक वायरस के कारण उत्पन्न है। यह रोग आमतौर पर संक्रमित जल से फैलता है, ये बात सही है और बाकी दोनों बातें क्या हैं? गलत हैं। ऑप्शन ए हमारा सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं 93, रबड़ के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? भारत में रबड़ की पारंपरिक कृषि संबंधित राज्य केवल केरल और तमिलनाडु हैं। इसमें अधिकतम विकास 15 से 20 सेंटीमीटर वर्षा में होता है। तो यहाँ पर देखें कौन सी बातें सही होंगी, तो इसका विकास जलोढ़ और मिट्टी में होता है, ये बात सही है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 94, जलदूत ऐप के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन सही नहीं है ये बताना है। इसे जल शक्ति मंत्रालय, पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा किया जाता है, ये बात क्या है? सही है। इसका उपयोग देश भर में किसी गांव और सभी कुओं में जल स्तर के आकलन के लिए किया गया है, ये भी बात सही है। ठीक है, और इसके बाद यह देश भर में जल तालिकाओं के अवलोकन के लिए सुविधा प्रदान करेगा, परिणामी डेटा का उपयोग इसमें किया जाएगा। तो कौन सा इसमें कूट सही नहीं है ये बताना है। तो मित्रों इसमें पहला और दूसरा कूट सही नहीं है, बाकी तीसरा कूट सही है, यानी ऑप्शन बी हमारा सही होगा। क्वेश्चन नंबर 95, विंडफॉल टैक्स के संदर्भ में इनका विचार कीजिए। क्या है विंडफॉल टैक्स? यह टैक्स सरकारों के द्वारा उन निश्चित उद्योगों पर अधिरोपित है जो अब आर्थिक परिदृश्य जिन्हें औसत से अधिक लाभ पाने के अवसर प्रदान करता है। यह कर व्यक्तियों पर भी लगाया जा सकता है। तो ये दोनों बातें बिल्कुल सही हैं। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 96, सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी अपस्फीति क्या है? जीडीपी अपस्फीति संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह देश में उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवाओं में शामिल करता है। यदि जीडीपी अपस्फीति कारक एक के बराबर के बराबर है तो इसका अर्थ यह है हुआ कि मूल स्तर पर कोई बदलाव नहीं हुआ है। तो यहाँ पे बात करें कौन सी बात सही होगी, तो कौन सी बात यहाँ पे सही होगी? तो मित्रों यहाँ पे भी दोनों कथन हमारे सही होंगे। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 97 पर। क्या है 97? प्राय समाचार पत्रों में रही इंस्पायर योजना का उद्देश्य क्या है? देखते हैं, ग्रामीण महिलाओं पर पारंपरिक ज्ञान के मुद्रीकरण, युवाओं को रचनात्मक और नवीन सोच को बढ़ावा देना ही इंस्पायर योजना है। 98, कौन सी स्थानीय स्वस्थानिक बायो रेमेडिएशन तकनीक है?
तो इस पर अगर हम बात करें तो ये कौन सी होगी? तो ये आपकी बायो स्पोर्जिंग और बायो ऑर्गेनमेंट्स हैं, यानी ऑप्शन डी हमारा सही होगा। भारत के साथ आयोजित निम्नलिखित द्विपक्षीय संयुक्त सैन्य अभ्यास पर विचार कीजिए, समुद्र शक्ति, गरुड़ शक्ति, संप्रीति और एक्वेरियन। तो यहाँ पर कौन सी ऑप्शन सही होगा इसके बारे में बात की गई है। तो यहाँ पर ये सभी चारों क्या हैं हमारे सही सुमेलित हैं, ऑप्शन डी हमारा सही होगा। नेक्स्ट हमारा चलते हैं क्वेश्चन नंबर हंड्रेड। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और बताइए कौन सा इसमें सही है। पहला क्या कथन कह रहा है उसे समझिए। उर्वरक क्षेत्र में भारत गैस का सबसे बड़ा उपभोक्ता है, सही बात है। भारत में सभी क्षेत्रों के लिए समान गैस मूल्य नियंत्रण तंत्र है, नहीं है। किरीट पारिक किरीट पारिक क्रांति गैस मूल्य तंत्र से संबंधित है। तो पहला और तीसरा सही है, <clears throat> दूसरा सही नहीं है, यानी ऑप्शन कौन सा होगा? डी ऑप्शन हमारा सही होगा। तो मित्रों ये हमारा Drishti IAS संस्थान का मॉडल टेस्ट संख्या नाइन कंप्लीट होता है। शेष टेस्ट पेपरों को भी हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपके सामने प्रस्तुत किया जाएगा। तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और उस करें और बेल आइकॉन का बटन ज़रूर दबाएं, जो इससे आपको हमारे शीघ्र ही अपलोड हुए वीडियो सबसे पहले प्राप्त हों। तो मित्रों एक फिर बार फिर हम सलाह देते हैं कि आप जो पढ़ा है उसी का बार-बार रिवाइज़ करिए, रिवीजन करिए और रिपीट करके बार-बार इसे पढ़िए और अपनी कन्फ्यूज़न को सॉर्ट आउट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा टेस्टों का रिवीजन करिए। ओके मित्रों, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद।